Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको गेहूँ की कुरडई देसी तरीके से कैसे बनाते हैं वो बताऊंगी। ये शादियों में भी बनाई जाती है, तो चलिए हम इसको बनाते हैं। सबसे पहले एक किलो गेहूँ को लीजिए। गेहूँ आप ज़्यादा ले सकते हैं। उसके बाद उसको पानी में डाल दीजिए और इस तरीके से धो दीजिए। दो तीन बार धोने के बाद इसका पानी फेंक दीजिए। फिर बड़े से पतीले में गेहूं को डालकर पानी डालिए और ढककर रख दीजिए धूप में या छाँव में। दूसरे दिन पानी को ज़रूर बदल दीजिएगा। तीसरे दिन ये कुछ इस तरीके से दिखेंगे फूले हुए। फिर हमको इसको पीसना होगा। आप घर पर या मशीन में ले जाकर बाहर से पीस लाती है तो अच्छा है। ये मोटा पीसना होता है। पीसने के बाद ये इस तरीके से दिखेगा। फिर हमको इसका चीक निकालना है। चीक निकालने के लिए हमको दो छलनियाँ लगेगी, एक मोटी और एक बारीक। पहले हम मोटी छलनी से छान छान लेंगे, फिर हम बारीक छलनी से फिर से उसे छान लेंगे। इस तरीके से, इस तरीके से छान लेंगे। दो बार छलना है। फिर छलने के बाद जो गेहूं का वेस्ट या गोला होता है उसमें हम फिर से पानी को इस तरीके से ऐड करेंगे। तीन या चार मग ऐड करने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से हिलाएंगे ताकि वो मिक्स हो जाए और फिर से हमको छलनी से छानना है। दो बार इस प्रोसेस को रिपीट कीजिए और ढककर रख दीजिए। सुबह ये इस तरीके से दिखेगा। हमको इसका पानी जो है वो निकालना होगा। इस तरीके से हम पानी निकाल रहे हैं। हिलाइएगा मत, नहीं तो वो नीचे का चीक जो है वो वेस्ट हो जाएगा मिक्स होके। और ये पानी पीला है इसलिए आपको पूरा निकालना है, नहीं तो आपकी कुरडई ये white नहीं आएगी। निकालने के बाद ये चिपका हुआ होता है तो इसको घुलाना पड़ता है हाथ से। घुलाइए। घुलाने के बाद आप एक पतीले में पतीले को मिट्टी से पोत दीजिए और अंदर से तेल लगा दीजिए और जितना चीक है उतना पानी नाप दीजिए। नापने के बाद उतना ही पानी पतीले में डालिए और फिर उसमें पोहा खाने का डेढ़ चम्मच नमक डाल दीजिए। ये एक किलो के लिए है, आपने ज़्यादा डाला हो तो उसके हिसाब से डालिए। फिर पतीले को ढककर रख दीजिए। ढकने के बाद आप सबसे पहले लक ये उबाल आ गया हो तो लकड़ी को निकाल दीजिए। लकड़ी को निकालने के बाद हम इसमें चीक डालेंगे। अभी इस तरीके से डालते हुए ही हिलाना है, तब तक हिलाना है जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए। गाढ़ा होने के बाद इसको ढककर ढककर रख दीजिएगा और फिर इसको तब तक हिलाना है बीच-बीच में जब तक इसको एक चमक ना आ जाए। पूरा होने के बाद ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। अब सांचे लेने हैं।
सांचों में आप इसको भरकर कुरडई को डाल दीजिए। इस तरीके से आप कुरडई को डाल सकते हैं, सांचों में भर रही है। और फिर अब ये रेडी है। इस तरीके से कुरडई को डाल दीजिए। ये बहुत white है क्योंकि हमने वो उसी के ऊपर का पीला पानी फेंक दिया है। ये देखिए, ये बहुत आसान है और आसानी से गिर भी जाते हैं। सब कुरडई को हमने डाल दिया है। ये देखिए कितने white भी है। दो तीन घंटे के बाद धूप में इसे पलटा दीजिए। पलटाने के बाद इसको डेढ़ घंटे बाद आप इसका पानी डालकर निकाल दीजिए और सूखने के बाद ये कुछ इस तरीके से दिखेंगी और फिर इसको तलिए। बहुत अच्छी लगती है।